हेलो स्टूडेंट्स, आज हम टॉपिक देखने जा रहे हैं एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का एक्सरसाइज नंबर 2.4। ओके स्टूडेंट्स, आज की ये वीडियो में हम question number one to question number three के सारे एग्जाम्पल्स कवर करेंगे। इसके जो बचे हुए क्वेश्चन है उसको हम दूसरे वीडियो में कवर करेंगे, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर किया हुआ है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखिए स्टूडेंट्स, आज का क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ डिस्कस कर लेना चाहता हूँ कि जो हमारा एक्सरसाइज है 2.4 उसमें हमारे कौन कौन से टाइप के क्वेश्चन और उसे हम कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक्सरसाइज नंबर 2.4 में हमारे पास दो टाइप के क्वेश्चन है। एक है हमारा based on increasing and decreasing function और दूसरा है मैक्सिमा एंड मिनिमा। ठीक है, तो आज जो हम क्वेश्चन देखने जा रहे हैं students, question number one two three, उसमें हमारा इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग टाइप के क्वेश्चन पर बेस्ड है क्वेश्चंस। ठीक है, और जो मैक्सिमम मिनिमा है जब स्टार्ट होगा स्टूडेंट्स वो वहाँ पर हम डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, तो आज हम discuss students question number one और वन टू थ्री जो क्वेश्चन है, जितने भी एग्जांपल है वो बेस्ड ऑन इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शन पर बेस्ड है। ठीक है, तो पहले आज हम ये वीडियो में इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग फंक्शंस क्या है, उसमें क्या क्या प्रॉपर्टीज़ है, फॉर्मूलाज यूज होने वाला है, उस पर हम डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, और जो मैक्सिमा मिनिमा जब वो टाइप का क्वेश्चन स्टार्ट होगा वहाँ पर हम डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट्स, अभी हमें क्वेश्चंस कैसे मिलेंगे। आ, कोई फंक्शन दिया हुआ वो इंक्रीजिंग फंक्शन है या डिक्रीजिंग फंक्शन है वो हमें बताना है। ठीक है, तो हम कैसे बता सकते हैं? तो सपोज़ यहाँ पे हमें कोई भी फंक्शन दिया हुआ है, f of x is equals to g of x, कोई जी ऑफ एक्स कोई भी फंक्शन है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, पहले हम इसका डेरिवेटिव निकालेंगे। ठीक है, अभी हमने एफ ऑफ एक्स का डेरिवेटिव निकाल दिया तो हमें क्या मिल गया, एफ डैश एक्स। ओके, तो अगर देखिए एफ डैश एक्स का वैल्यू अगर ग्रेटर देन ज़ीरो है, ठीक है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, इंक्रीजिंग फंक्शन। ठीक है, अगर एफ डैश एक्स का वैल्यू ज़ीरो से छोटा है तो उसे हम क्या बोलेंगे, डिक्रीजिंग फंक्शन। तो आपको याद रखना है, कोई भी फंक्शन दिया हुआ आपने उसका डेरिवेटिव निकाला, अगर उसका डेरिवेटिव का जो वैल्यू है वो ज़ीरो से बड़ा है उसे आप डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग फंक्शन बोलोगे। अगर एफ डैश एक्स का वैल्यू ज़ीरो से छोटा है तो उसे आप क्या बोलोगे, डिक्रीजिंग फंक्शन। ठीक है, तो ये आप इसे याद रखना, f dash x is greater than zero increasing function, f dash x is less than zero decreasing function. ठीक है, तो देखिए जो स्टूडेंट्स जब हम क्वेश्चन देखेंगे तो वहाँ पर हम बहुत ही इजीली समझ पाएंगे, मैंने बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। ठीक है, पर देखिए स्टूडेंट्स मैंने दो कंडीशन यूज़ किया दिखाया हुआ है आपको, ये ज़रूर लिख के ले लीजिए, ये हमें क्वेश्चन को सॉल्व करते समय बहुत ही हेल्प कर हेल्प होगी इससे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे फर्स्ट कंडीशन में लिखा हुआ है a into b is less than zero, a b का ए इंटू बी का वैल्यू लेस देन ज़ीरो है, मतलब क्या है, ए इंटू बी को जब मल्टीप्लाई करोगे तो उसका वैल्यू नेगेटिव आएगा, नेगेटिव आएगा तो ही उसका वैल्यू ज़ीरो से छोटा होगा। ठीक है, तो ये कब होगा, ए इंटू बी का वैल्यू ज़ीरो से छोटा कब होगा, जब देखिए यहाँ पे इसके लिए हमारे पास दो केस मिलेंगे, जब ए का वैल्यू पॉजिटिव होगा और बी का वैल्यू नेगेटिव होगा। ठीक है, सपोज बी वन है, ये बी ए पॉजिटिव वन है, ये नेगेटिव वन है तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस आएगा, माइनस का वैल्यू, ठीक है, तो ये तो ज़ीरो से छोटा हो जाएगा। ये फर्स्ट केस हुआ, a is greater than zero, a positive number है या फिर बी नेगेटिव नंबर है, या फिर second case a is negative number, b is positive number, ठीक है। प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, ठीक है। तो दोनों ही केस में हमें नेगेटिव नंबर मिलेगा, मतलब ए इंटू बी ज़ीरो से छोटा है तो आप ये केस वन और केस टू यूज़ करोगे, ठीक है। और अगर a into b greater than zero है, मतलब ए और बी का वैल्यू ज़ीरो से बड़ा है, मतलब क्या होगा students, plus into plus, plus into plus plus होगा और माइनस इंटू माइनस भी प्लस होगा। मतलब आ, अगर आप ए पॉजिटिव ले रहे हो तो आपको बी पॉजिटिव लेना है, अगर आप ए नेगेटिव ले रहे हो तो आपको बी भी नेगेटिव लेना है। मतलब नेगेटिव लेना मतलब ज़ीरो से छोटा रहेगा ए और बी का वैल्यू, और पॉजिटिव है मतलब ए का वैल्यू ज़ीरो से बड़ा है, ए और बी का वैल्यू ज़ीरो से बड़ा है, ठीक है। तो देखिए जब a into b greater than zero है तो हमें ये दो कंडीशन यूज़ ये याद रखना है स्टूडेंट्स, और जब a into b less than zero है तो हमें ये दोनों कंडीशन याद रखना है, ठीक है। इसके हेल्प से हमें आगे के जो क्वेश्चंस होंगे वहाँ पे हमें बहुत ही हेल्प मिलेगी सॉल्व करने के लिए, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ पर हम डायरेक्टली एग्जाम्पल स्टार्ट करते हैं। Question number first, question number first देखिए स्टूडेंट्स क्या दिया हुआ है, test whether the following function are increasing और डिक्रीजिंग, ठीक है। मतलब हमें चेक करना है कि हमारा जो फंक्शन दिया हुआ है वो इंक्रीजिंग फंक्शन है या फिर डिक्रीजिंग फंक्शन है, ठीक है। तो देखिए first example f of x is equals to x cube minus six x square plus twelve x minus six, x belongs to any real number, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स ऑलरेडी हमने डिस्कस किया कि हमें चेक करना है कि कोई फंक्शन इंक्रीजिंग है डिक्रीजिंग है, हमें कैसे पता चलेगा, ठीक है। हम क्या करेंगे, उसका डेरिवेटिव निकालेंगे। अगर उसका वैल्यू ज़ीरो से बड़ा है तो वो इंक्रीजिंग हो जाएगा, और अगर उसका value greater than less than zero है तो वो डिक्रीजिंग हो जाएगा, ठीक है। ये ऑलरेडी हमने डिस्कस किया हुआ है। तो अभी सबसे पहले हमने क्या करना है, जो गिवन फंक्शन है इसका हम डेरिवेटिव निकालेंगे और फिर चेक करेंगे। अगर हमने एक्स के जगह पे कोई भी रियल नंबर, रियल नंबर मतलब minus two plus two minus three minus plus three कोई भी रियल नंबर लेते हैं तो वो फंक्शन का वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो या फिर लेस देन ज़ीरो आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम हमारा जो फंक्शन है वो क्या दिया हुआ है, एक्स थ्री है square plus twelve minus x sixteen. तो अभी हम क्या करते हैं, इसका डेरिवेटिव निकालते हैं। इसे आप इक्वेशन नंबर वन लिख सकते हो, differentiate with respect to x, ठीक है। तो हम इसे with respect to x differentiate करेंगे तो हमें f dash x is equals to क्या मिलेगा, three x square minus twelve x plus twelve, और ये ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इसे हम थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं students, f of x, f dash x is equals to what, लिख सकते हैं इसे थ्री अगर हमने कॉमन लिया तो ये हमें x square minus four x plus four मिल जाएगा, ठीक है। और इसे हम और सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं। यहाँ पे देखिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे स्टूडेंट्स तो ये हमें क्या मिल जाएगा, x square minus two x minus two x plus four, मतलब ये हमें क्या मिलेगा, x minus टू और x minus two देगा। इसका मतलब हम x minus two का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम इसे x minus two का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, राइट। तो अभी हमें चेक करना है कि जो ये एफ डैश एक्स मिला हुआ है वो ज़ीरो से बड़ा है या फिर ज़ीरो से छोटा है at any real number. Okay, तो देखिए अगर ये देखिए यहाँ पर स्टूडेंट्स x की जगह पर अगर मैंने माइनस फोर रखा तो minus four minus two minus six हो जाएगा। माइनस सिक्स का स्क्वायर करोगे तो वो थर्टी सिक्स मतलब पॉजिटिव नंबर होगा। उसको हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी वो हमारा पॉजिटिव नंबर ही मिलेगा। ठीक है, अगर मैंने नेगेटिव नंबर लिया तो भी मुझे पॉजिटिव नंबर मिल रहा है। अगर मैंने पॉजिटिव लिया, सपोज यहाँ पे मैंने फोर लिखा, फोर माइनस टू वो भी फोर टू मिलेगा, टू का स्क्वायर करेंगे फोर, पॉजिटिव फोर मिल रहा है, उसको हम थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो भी पॉजिटिव नंबर ही मिलेगा, राइट। तो अगर हमने यहाँ पर नेगेटिव नंबर रखा तो भी हमें पॉजिटिव नंबर मिल रहा है, अगर हमने यहाँ पर x की जगह पे कोई पॉजिटिव नंबर लिया फिर भी हमें वो पॉजिटिव नंबर ही दे रहा है। लेकिन अभी आप देखिए अगर यहाँ पर मैंने x की जगह पे टू रखा, two minus two zero, zero का स्क्वायर ज़ीरो हो जाएगा, zero into any term zero. मतलब देखिए स्टूडेंट्स जो हमारा फंक्शन है वो आ, सारे रियल नंबर पर पॉजिटिव ही होगा, इंक्रीजिंग ही होगा, except x is equals to two. ठीक है, तो अभी जो हमने अभी जो डिस्कस किया वही हम स्टेटमेंट दे देते हैं। ठीक है, सिंस x minus two का square is greater than zero for all x belongs to R, मतलब आप कोई भी रियल नंबर लेंगे तो हमें ये पॉजिटिव ही मिलेगा except x is equals to two. ठीक है, जब आप टू लोगे तो वो हमें ग्रेटर देन ज़ीरो नहीं मिलेगा। बाकी के सारे केस के लिए हमें x का वैल्यू, जो ये का वैल्यू है वो ग्रेटर देन ज़ीरो ही मिलेगा। इसका मतलब ये three x minus two square भी ग्रेटर देन ज़ीरो होगा for all x belongs to R and not is equals to two. ठीक है, देयरफॉर जो हमारा फंक्शन है, सॉरी एफ डैश एक्स है, वो भी हमारा ग्रेटर देन ज़ीरो होगा for all x belongs to R and x not is equals to two के लिए। ठीक है, तो अभी हमने यहाँ पर देखिए हमें क्या मिल गया, f dash x is greater than zero. इसका मतलब क्या हुआ स्टूडेंट्स, हमारा जो फंक्शन दिया हुआ है वो इंक्रीजिंग फंक्शन है। यहाँ पर हम स्टेटमेंट लिख देंगे, therefore the given function is increasing for all x belongs to R except x is equals to two. ठीक है, तो ये देखिए स्टूडेंट्स हमारा आ, हमने यहाँ पे प्रूफ कर दिया कि हमारा जो फंक्शन है वो इंक्रीजिंग फंक्शन है। ठीक है, देखिए स्टूडेंट्स क्या दिया, f of x is equals to two minus three x plus three x square minus x cube, x belongs to R. ठीक है, तो हमें बताना है कि ये फंक्शन इंक्रीजिंग है और या फिर डिक्रीजिंग है। तो उसके लिए हमने क्या करना है, सबसे पहले इसका डेरिवेटिव निकालना है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए हम लिख देते हैं हमारा फंक्शन क्या है, x minus three two minus three x plus three x square x cube ठीक है, ये हमारा इक्वेशन नंबर फ़र्स्ट है। अभी हम इसका डेरिवेटिव निकालेंगे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स इसे डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं विथ रिस्पेक्ट टू एक्स तो हमें क्या मिल जाएगा f dash x is equals to two का डेरिवेटिव ज़ीरो हो जाएगा थ्री एक्स का डेरिवेटिव थ्री हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव सिक्स एक्स हो जाएगा और यहाँ पे x cube three x square हो जाएगा। ठीक है, इसे हम स्टूडेंट्स अरेंज करते हैं। इसे हमने लिख दिया f dash x is equals to minus three अगर हमने कॉमन लिया तो हमें क्या मिल जाएगा, ये एक्स स्क्वायर प्लस हो जाएगा, ये माइनस टू हो जाएगा और ये प्लस वन हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट्स ये इसे हम क्या लिख सकते हैं, a square minus two a b plus b के फॉर्म में दिख रहा है, तो इसे आप लिख सकते हैं minus three x minus one का होल स्क्वायर, राइट। तो अभी देखिए हमें एफ डैश एक्स हमने सिंप्लीफाई किया तो फंक्शन क्या मिल गया, माइनस थ्री इंटू एक्स। ये देखिए स्टूडेंट्स अभी हमें क्या मिल गया, f dash x is equals to minus three into x minus one whole square. अभी हमें क्या चेक करना है स्टूडेंट्स, ये जो फंक्शन है इसका वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो होगा या फिर लेस देन ज़ीरो होगा, any real number on on any real number. ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट्स अभी यहाँ पर देखिए, अगर यहाँ पर मैंने पॉजिटिव टू रखा, टू रखा, ठीक है, तो two minus one one, one का square one, positive one number मिलेगा। ठीक है, उसको हम माइनस थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका हमें नेगेटिव आंसर ही आएगा, नेगेटिव थ्री। ठीक है, अगर आपने नेगेटिव नंबर रखा, सपोज यहाँ पे माइनस थ्री रखा एक्स की जगह पे, ठीक है, तो यहाँ पे माइनस फोर हो जाएगा, माइनस फोर का स्क्वायर करोगे तो सिक्सटीन हो जाएगा, सिक्सटीन इंटू माइनस थ्री करोगे तो नेगेटिव नंबर मिलेगा, माइनस फोर्टी एट मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपने कोई भी पॉजिटिव नंबर रखिए या फिर कोई भी नेगेटिव नंबर रखिए, ठीक है, तो हमें पॉजिटिव ही नंबर मिलने वाला है और उसको हम माइनस थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें नेगेटिव ही मिलेगा। लेकिन देखिए स्टूडेंट्स, अगर यहाँ पर आपने माइन वन रखा, ठीक है, वन माइनस वन करोगे तो ज़ीरो, ज़ीरो का square zero, zero into any number zero मिलेगा। ठीक है, तो हम बोल सकते हैं कि ये जो फंक्शन है वो हमेशा पॉजिटिव होगा, x belongs to any real number except x is equals to one, मतलब x अगर वन होगा तो इसका वैल्यू नेगेटिव नहीं होगा, पॉजिटिव नहीं होगा, ज़ीरो होगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, स्टेटमेंट देते हैं, since x minus one is greater than zero, okay, at at all x belongs to R but x not is equals to one. ठीक है, यहाँ पर x not is equals to one होना चाहिए और बाकी सारे रियल नंबर के लिए हमें पॉजिटिव नंबर ही रहेगा। लेकिन देयरफॉर यहाँ पे देखिए माइनस थ्री है, तो यहाँ पे माइनस थ्री जब पॉजिटिव, यहाँ पे पॉजिटिव नंबर मिलेगा उसको नेगेटिव नंबर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो नेगेटिव आंसर आएगा। इसका मतलब ये हमेशा क्या होगा, ज़ीरो से छोटा ही होगा। ठीक है, at X at all x belongs to R except x not is equals to, मतलब वन को छोड़ के बाकी के सारे रियल नंबर पे हमारा ये जो फंक्शन है वो लेस देन ज़ीरो ही होगा, ठीक है। इसका मतलब हमारा जो फंक्शन है एफ डैश एक्स है वो लेस देन ज़ीरो हो गया, ठीक है। At what all x belongs to R except x is equals to one, x not, x is equals to one को छोड़ के, एक्स वन को छोड़ के अगर हम किसी भी रियल नंबर को यूज़ करेंगे तो हमें ये एफ डैश एक्स का वैल्यू लेस देन ज़ीरो ही होगा, मतलब नेगेटिव ही होगा, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमने बता दिया कि एफ डैश एक्स का वैल्यू लेस देन ज़ीरो है, मतलब ये हमारा फंक्शन जो गिवन फंक्शन है वो डिक्रीजिंग फंक्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं therefore the given function is decreasing at all x belongs to R except one. Okay student, तो ये हमें स्टेटमेंट हुआ, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल, एग्जांपल थ्री देखिए स्टूडेंट्स क्या दिया हुआ, f of x is equals to x minus one upon x, x belongs to R but not is equals to zero, ठीक है। तो अभी हमें चेक करना है कि हमारा जो फंक्शन है इंक्रीजिंग है या फिर डिक्रीजिंग है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा स्टूडेंट्स, डेरिवेटिव निकालना पड़ेगा, ठीक है। इसे हमने लिख दिया इक्वेशन नंबर वन। तो हम क्या करते हैं, एफ डैश एक्स मतलब differentiate with respect to x, तो हमें क्या मिल जाएगा, f dash x is equals to, यहाँ पे एक्स का डेरिवेटिव क्या मिलेगा आपको, वन मिलेगा, और यहाँ पे वन माइनस एक्स का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, minus minus one upon x square, तो ये हमें मिल जाएगा one plus one upon x का स्क्वायर। तो यहाँ पे देखिए एफ डैश एक्स हमें क्या मिल गया, one plus one upon x का स्क्वायर। हम लिख सकते हैं students, uh, x square plus one upon x square, ठीक है, या फिर आप इसे लिख सकते हो one upon x square into x square plus one, ठीक है। तो अभी देखिए स्टूडेंट्स, ये हमने f dash x find out कर लिया। अभी हमें चेक करना है कि हमारा फंक्शन पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा at x belongs to R but not is equals to zero, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स, अभी हमें क्या करना है, अगर यहाँ पर एक्स के जगह पर हमने अगर नेगेटिव नंबर भी रखा, ठीक है, यहाँ पर एक्स को स्क्वायर, यहाँ पे भी एक्स को स्क्वायर है, अगर हमने नेगेटिव नंबर का स्क्वायर करते हैं तो हमें पॉजिटिव नंबर ही आता है। तो यहाँ पे positive number plus positive number positive number ही रहेगा, positive number divide by any positive number तो हमें पॉजिटिव नंबर ही मिलता है। ओके स्टूडेंट्स, अगर यहाँ पे आप कोई नेगेटिव नंबर चेक कर ले, ले रहे हो एक्स के जगह पे, सपोज माइनस टू ले रहे हो, माइनस टू का स्क्वायर करोगे प्लस आएगा, प्लस फोर आएगा, plus four plus one प्लस फाइव हो जाएगा और यहाँ पे फोर हो जाएगा। फाइव को फोर से डिवाइड करो, वो भी पॉजिटिव नंबर है, प्लस फाइव बाई फोर, ठीक है। तो यहाँ पर हमने x के जगह पर नेगेटिव नंबर भी लिया या पॉजिटिव नंबर भी लिया और उसको चेक किया तो हमें पॉजिटिव नंबर ही मिल रहा है, ठीक है। लेकिन अगर आपने x के जगह पे ज़ीरो रखा तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो का square zero, zero plus any number plus one one होगा, लेकिन अपॉन ज़ीरो है, ठीक है, तो यहाँ पर ये हमारा ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि f of x is greater than zero at x is x belongs to R not is equals to zero, x not is equals to zero, ठीक है। तो ये अभी हम स्टेटमेंट दे देते हैं। देयरफॉर यहाँ पर देखिए one upon x square is greater than zero at all x belongs to R except x is equals to zero, मतलब x zero को छोड़ के बाकी के सारे रियल नंबर पे हमारा one upon x square greater than zero होगा, मतलब पॉजिटिव नंबर होगा। इसका मतलब one upon x square x square plus one also greater than zero at for all x belongs to R except x is equals to zero, ठीक है। X is equals to x zero को छोड़ के बाकी सारे x real number consider करेंगे तो हमें ये फंक्शन हमारा पॉजिटिव नंबर ही मिलेगा, ठीक है। देयरफॉर हमारा जो फंक्शन है f dash x is greater than zero for all x belongs to R except x is equals to zero. तो इसका मतलब क्या हुआ, एफ डैश एक्स हमारा ग्रेटर देन ज़ीरो मिल गया, इसलिए हम स्टेटमेंट ले सकते हैं student, therefore the given function is increasing for all x belongs to R except x is equals to zero, ठीक है। मतलब x zero को छोड़ के बाकी के सारे any x any real number के लिए हमारा जो फंक्शन है वो इंक्रीजिंग होगा, ठीक है students. Next question, question number second देखिए स्टूडेंट्स क्या दिया, find the value of x for which the following function are strictly increasing, ठीक है। तो हमें कंडीशन दिया हुआ है कि ये फंक्शन इंक्रीजिंग है, आपको x का वैल्यू फाइंड आउट करना है, ठीक है स्टूडेंट। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए। जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन नंबर वन में देखा हुआ ऑलमोस्ट वैसे ही कुछ तो करना है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे कुछ स्टेप नए हैं, ठीक है, तो प्लीज़ केयरफुली देखिए। यहाँ पर सबसे पहले हमारा जो फंक्शन है क्या दिया हुआ है, two x cube minus three x square minus twelve x plus six, ये इक्वेशन नंबर वन है। तो यहाँ पर ये दिया हुआ है कि ये फंक्शन इंक्रीजिंग है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो देखिए इसमें भी हम क्या करेंगे, पहले इसका हम डेरिवेटिव निकाल लेते हैं, differentiate with respect to x कर लेते हैं। तो हमें क्या मिल जाएगा, एफ डैश एक्स is equals to six x square minus six x minus twelve. Okay, तो इसे हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं थोड़ा। F dash x is equals to x क्या हो जाएगा, अगर हमने एक्स सिक्स को कॉमन लिया, x square minus six minus, sorry यहाँ पे सिक्स कॉमन लिया, ठीक है, तो x square minus x minus two, ठीक है। देखिए स्टूडेंट्स ये भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसे आप सिंप्लीफाई करोगे, ठीक है, x square minus two x plus one x minus two, यहाँ पे एक्स हमने कॉमन लिया, यहाँ पे वन कॉमन लिया, तो हमें एक्स माइनस टू और एक्स प्लस वन, ठीक है, तो यहाँ पर हमने फैक्टर फाइंड आउट कर लिया स्टूडेंट्स, एक्स माइनस टू और एक्स प्लस वन, ठीक है। अभी यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, ये गिवन फंक्शन इंक्रीजिंग है, ठीक है, since the given function is increasing, since the given function is increasing, it means, इसका मतलब क्या हुआ स्टूडेंट्स कि एफ डैश एक्स ये ज़ीरो से बड़ा होगा, ठीक है। इसका मतलब हम लिख सकते हैं कि six x minus two x plus one is greater than zero होगा। ओके स्टूडेंट्स, अभी देखिए अगर हमने बोथ the side inequality के साइन बोथ the side हमने सिक्स से डिवाइड किया तो ये हमें क्या हो जाएगा, ये x minus two x plus one, zero को सिक्स से डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो ही होगा, ठीक है, मतलब इसको हम ये भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो अभी देखिए स्टूडेंट्स, ऑलरेडी हमने, अ, स्टार्टिंग में डिस्कस किया था कि ए इंटू बी, ठीक है, ए कोई रियल नंबर है, बी कोई रियल नंबर है, A into B is greater than zero है, इसका मतलब क्या होगा, ठीक है, ये कब होगा, अगर ए पॉजिटिव नंबर है मतलब ए ग्रेटर देन ज़ीरो है and B greater than zero है, ठीक है, ए भी पॉजिटिव है बी भी पॉजिटिव है, मतलब थ्री है ये फोर है, three into four twelve, plus four आएगा, प्लस ट्वेल्व आएगा, मतलब ग्रेटर देन ज़ीरो हुआ, ये, ये केस वन हुआ, ठीक है। अभी देखिए केस टू, अगर ए कोई नेगेटिव नंबर है मतलब लेस देन ज़ीरो है एंड बी कोई नेगेटिव नंबर है मतलब लेस देन ज़ीरो है, तो भी हमारा ये क्या होगा, three minus three minus four plus twelve ही होगा, तो भी हमारा प्लस फोर होगा, ये प्लस होगा, ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, मतलब if A into B is greater than zero तो ये हमें दो केस मिलेंगे, ठीक है। तो ये दोनों केस पे हम एक्स का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो केस फर्स्ट, केस फर्स्ट क्या होगा, ये ए ये बी, तो फर्स्ट केस हमारा क्या होगा, ए भी ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, बी भी ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, मतलब x minus two greater than zero and B मतलब x plus one is greater than zero, ठीक है। तो ये केस की हेल्प से हम पहले एक्स का वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए students, x minus two greater than zero and x plus one greater than zero, इसे हम कैसे लिख सकते हैं, अब ये माइनस टू इक्वालिटी के उस तरफ जाएगा तो वो प्लस टू हो जाएगा, मतलब x greater than minus two, ठीक है। ये इनइक्वालिटी की साइन चेंज नहीं होगी, जैसी है वैसी ही रहेगी स्टूडेंट्स। ये x greater than minus one, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट केस में हमने क्या दिखाया कि x greater than minus two है, x greater than sorry ये प्लस माइनस टू, ये प्लस टू होगा और ये माइनस वन होगा ना, यहाँ पे माइनस से उस तरफ जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा, राइट। तो देखिए अभी दोनों में से कौन सा वैल्यू हम लेंगे, अभी उसे मैं पहले एक्सप्लेन करता हूँ, आप प्लीज़ केयरफुली देखिए, ये हमें आपको दिखाना नहीं है लेकिन आपको समझने के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। ये नंबर लाइन है, ये ज़ीरो है, ज़ीरो की तरफ ये पॉजिटिव होते हैं इनफाइनाइट, और ये ज़ीरो की तरफ ही नेगेटिव होते हैं इनफाइनाइट, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है, x is greater than two, x का वैल्यू टू से बड़ा है, इसका मतलब टू कहाँ पर है, यहाँ पर। X का वैल्यू टू से बड़ा है मतलब इस तरफ जाएगा, ओके, इस तरफ जाएगा तो छोटा हो जाएगा, मतलब x का वैल्यू कहाँ पर हो सकता है, इस तरफ कहीं पर हो सकता है। ये क्या बोल रहा है, x का वैल्यू माइनस वन से बड़ा है, ये माइनस वन कहाँ पर है, यहाँ पर है। X का वैल्यू माइनस वन से बड़ा है मतलब इस तरफ जाएगा कि इस तरफ जाएगा, इस तरफ जाएगा, ठीक है। तो अभी देखिए जब यहाँ पे क्या बोल रहा है, x का वैल्यू माइनस वन से भी बड़ा है, x का वैल्यू माइनस टू से भी बड़ा है, सॉरी टू से भी बड़ा है। तो अभी माइनस वन और टू में कौन सा नंबर बड़ा है, टू बड़, टू, टू बड़ा है, ठीक है। जब x का वैल्यू टू से बड़ा है तो ऑब्वियसली माइनस वन से तो बड़ा ही होगा, राइट। तो इसका मतलब जो हमारा वैल्यू है x is greater than two, ठीक है। तो ये हमारा देखिए फर्स्ट वैल्यू क्या हो गया, x is greater than two, okay. Second case देखते हैं, केस नंबर सेकेंड क्या है, ये वाला, a का वैल्यू ज़ीरो से छोटा है और b का वैल्यू भी ज़ीरो से छोटा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर x minus two is less than zero and x plus one is less than zero, ठीक है। तो इसे हम कैसे ले सकते हैं, x minus two less than zero and x plus one less than zero. अभी टू उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, x less than two and x less than minus one, ठीक है। अभी ये कंडीशन में से हम चेक फाइंड आउट करते हैं हमारा x का वैल्यू क्या होगा। तो प्लीज़ केयरफुली देखिए स्टूडेंट्स, फिर से नंबर लाइन लेते हैं और उसमें समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। नंबर लाइन से आपको बहुत ईजिली समझ में आएगा। इस तरफ पॉजिटिव वन टू थ्री होगा, इस तरफ नेगेटिव वन टू थ्री होगा स्टूडेंट्स, नेगेटिव इनफाइनाइट और ये पॉजिटिव इनफाइनाइट, ठीक है। तो अभी यहाँ पे क्या वो बोल रहा है कि x का वैल्यू दो से छोटा है, x का यहाँ पे x का वैल्यू टू से छोटा है मतलब इस तरफ कहीं पर होगा, अगर ये इस तरफ जाएगा तो पॉजिटिव हो टू से बड़ा हो जाएगा, ठीक है। अभी ये केस क्या बोल रहा है, x is less, x is greater than, sorry x is less than minus one, minus one कहाँ पर, यहाँ पर माइनस वन से छोटा है मतलब इस तरफ जाएगा, इस तरफ जाएगा तो बड़ा हो जाएगा, तो ये इस तरफ जाएगा, ठीक है। अभी देखिए माइनस वन और टू में छोटा कौन सा है, माइनस टू, ठीक है। एक्स का वैल्यू टू से भी छोटा है, एक्स का वैल्यू माइनस वन से भी छोटा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, एक्स का वैल्यू जो छोटे नंबर से छोटा है मतलब माइनस वन से भी छोटा होगा, ठीक है। आ, मतलब अगर वो वन से माइनस वन से छोटा है तो ऑब्वियसली, ठीक है, माइनस वन से छोटा है मतलब टू से भी छोटा ही होगा, ठीक है। तो ये हम यहाँ पर आंसर क्या लेंगे students, x is less than minus one. जब x का वैल्यू माइनस वन से छोटा है तो इसका मतलब टू से तो छोटा होगा ही, राइट। तो ये हमारा आंसर कौन सा लेंगे, x minus x is less than minus one, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट दोनों ही हमें वैल्यू मिल गए, दोनों केस के लिए वैल्यू मिल गए। हम स्टेटमेंट क्या लिखेंगे, therefore the function is increasing if, therefore value find out करना था, हाँ, therefore function is increasing if x is greater than two और x is less than minus one, ठीक है स्टूडेंट। तो ये हमने स्टेटमेंट देना है। नेक्स्ट एग्जांपल नंबर सेकंड देखिए स्टूडेंट्स क्या दिया है, f of x is equals to three plus three x minus three x square plus x cube, ठीक है। तो ये हमें फंक्शन इंक्रीजिंग है और हमें एक्स का वैल्यू फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो ये प्रीवियस एग्जांपल के जैसा ही है, हम स्टूडेंट्स फॉलो करते हैं। तो सबसे पहले ये हमारा जो फंक्शन है उसको लिख देते हैं x plus three x minus three x square plus x cube, ठीक है। इसे हमने इक्वेशन नंबर वन दे दिया। अभी हम क्या करेंगे, इसका हम डेरिवेटिव निकालते हैं, पहले डिफ्रेंशिएट करते हैं इसे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। तो हमें क्या मिल जाएगा, f dash x is equals to three का derivative zero plus three minus six x plus three x square. इसे हम थोड़ा अरेंज कर लेते हैं students, f dash x is equals to क्या हो जाएगा, और थ्री हमने कॉमन ले लिया, x square minus two x plus one, ठीक है। इसे हम देखिए इसे क्या लिख सकते हैं, ये a square minus two a b plus b के फॉर्म में दिख रहा है, तो इसे लिख सकते हैं थ्री एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है स्टूडेंट। तो देखिए एफ डैश एक्स को हमने अरेंज कर लिया, हमें क्या मिल गया, a three into x minus one का होल स्क्वायर, ठीक है। अभी क्या दिया हुआ है, सिंस फंक्शन is increasing, ठीक है, कि हमें दिया हुआ है कि हमारा जो फंक्शन है वो इंक्रीजिंग है, इसका मतलब एफ डैश एक्स क्या है, वो ग्रेटर देन ज़ीरो है, ठीक है। इसका मतलब हम लिख सकते हैं three x minus one whole square is greater than zero, okay. देखिए ये थ्री को हमने बोथ साइड डिवाइड किया तो भी हमें क्या मिलेगा, एक्स माइनस वन का square is greater than zero, ठीक है। तो इसे हम लिख सकते हैं One minus x square whole square is greater than zero. अभी देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमें x का वैल्यू फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो अभी देखिए ये क्या दिया हुआ है, x minus one का whole square is equal greater than zero है। मतलब केयरफुली देखिए, अगर हमने x के जगह पर कोई भी पॉजिटिव नंबर रखा, सपोज यहाँ पे हमने टू रखा, two minus one one, one का स्क्वायर वन आएगा, पॉजिटिव आएगा। अगर यहाँ पे फाइव रखा, five minus one four, four का स्क्वायर सिक्सटीन, वो भी पॉजिटिव ही आएगा। अगर x के जगह पर हमने कोई नेगेटिव नंबर रखा, सपोज मैंने थ्री रखा, माइनस थ्री रखा, तो minus three minus one minus four, minus four का स्क्वायर सिक्सटीन, प्लस सिक्सटीन ही आ रहा है। अगर आप माइनस टू भी रखोगे या प्लस टू भी रखोगे, मतलब इसका मतलब क्या हुआ, अगर पॉजिटिव नंबर भी ले रहे हो नेगेटिव नंबर भी ले रहे हो तो भी हमें x का वैल्यू क्या मिलने वाला है स्टूडेंट्स, पॉजिटिव मिलेगा, ठीक है। मतलब सॉरी, इसका मतलब क्या हुआ, ग्रेटर देन ज़ीरो ही मिलने वाला है। इसका मतलब यहाँ पर हमारा जो x है वो कोई भी रियल नंबर हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन एक कंडीशन, यहाँ पर अगर आप x की जगह पे वन रखोगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा, तो वो इंक्रीजिंग फंक्शन नहीं रहेगा। इसका मतलब x का वैल्यू वन नहीं होगा, वन को छोड़ के कोई भी हमारा रियल नंबर हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ फ्रेंड्स यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, the function is increasing if x is any real number, ठीक है। X हमने कोई भी रियल नंबर यूज़ किया तो हमें फंक्शन हमारा इंक्रीजिंग ही होगा, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट x अगर हमने वन यूज़ किया, ठीक है। अगर आप वन यूज़ करोगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा। X हमारा कोई भी रियल नंबर हो, हो सकता है except x is equals to one, तो ये हमारा स्टेटमेंट होगा, ठीक है student. The function is increasing for all, यहाँ पे इफ़ मत लिख लिए, for all x belongs to R except one, ठीक है। वन को छोड़ के कोई भी रियल नंबर हमारा x का वैल्यू हो सकता है जो हमें पॉजिटिव नंबर ही देगा। तो इसका मतलब क्या हो गया students, x belongs to R except x one, ठीक है। तो इसका मतलब हम ऐसे इसे ऐसे भी लिख सकते हैं स्टूडेंट्स। इसका मतलब देखिए x for all x belongs to R except one को हम ऐसे भी स्टेटमेंट कर सकते हैं, हमारा x का वैल्यू कोई भी हो सकता है, कोई भी रियल नंबर हो सकता है except minus one, sorry minus sorry except one, ठीक है। तो ये, ये जो स्टेटमेंट है उसका मतलब ये हो गया, ये हमें टेक्स्ट बुक में आंसर दिया हुआ है। देयरफॉर हमारा x का हो जाएगा x is equals to any real number except one, okay. तो ये हमारा x का वैल्यू मिल गया स्टूडेंट। एक स्टेटमेंट दे दीजिए, therefore function is increasing If x is equals to r except one okay तो ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर आ गया। नेक्स्ट एग्जांपल थर्ड एग्जांपल देखिए स्टूडेंट्स क्या है f of x is equals to x cube minus six x square minus thirty six x plus seven ठीक है? ये फ़ंक्शन इंक्रीजिंग है, हमें एक्स का वैल्यू फाइंड आउट करना है ओके तो क्या करेंगे? आ, पहले हम लिख देते हैं हमारा गिवन फ़ंक्शन क्या है x cube minus six x square minus thirty six x plus seven ये हमने इसे इक्वेशन नंबर वन दे दिया। अभी हम इसका डेरिवेटिव फाइंड आउट करते हैं differentiate with respect to x ठीक है? तो हमें क्या मिल जाएगा? F dash x is equals to what three x square minus twelve x minus thirty six और ये सेवन का डेरिवेटिव ज़ीरो हो गया, ठीक है? इसे हम अरेंज करते हैं। स्टूडेंट्स यहाँ पे हमने थ्री कॉमन ले लिया x square minus four x minus twelve. अभी इसका फैक्टर फाइंड आउट करोगे x square minus twelve x minus twelve का तो ये x square minus six x plus two x minus twelve, यहाँ पे एक्स माइनस सिक्स और plus two x minus six मतलब एक्स माइनस सिक्स और एक्स प्लस टू होगा, ठीक है? इसका हमने फैक्टर फाइंड आउट किया स्टूडेंट्स, ये थ्री एक्स माइनस सिक्स और एक्स प्लस टू होगा, ठीक है? अभी देखिए एफ डैश एक्स मिल गया इज इक्वल्स टू सिक्स. अभी हमें क्या दिया हुआ, function is increasing, since the function is increasing, अभी हमें दिया हुआ है कि फंक्शन इंक्रीजिंग है, इसका मतलब ये एफ डैश एक्स क्या होगा, ग्रेटर देन ज़ीरो होगा। इसका मतलब <clears throat> स्टूडेंट हम लिख सकते हैं कि थ्री एक्स माइनस सिक्स और एक्स माइनस टू भी ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, ठीक है। इसे हम लिख सकते हैं कि ये हमारा x minus six x plus two greater than zero हो गया। ये थ्री बोथ साइड डिवाइड करेंगे तो ये हमें टर्म मिल जाएगा। देखिए स्टूडेंट्स अभी हमारा कौन से, ये अभी हमें क्या मिल रहा है, a minus b greater than zero. इसका मतलब हमें दो केस मिलेंगे, ए ए भी ग्रेटर देन ज़ीरो हो सकता है and b greater than zero greater than zero हो सकता है, ये केस वन हो गया, या फिर ए लेस देन ज़ीरो हो सकता है and b less than zero हो सकता है, ये हमारा केस टू हो गया। मतलब दोनों पॉजिटिव होंगे तो मेरा ग्रेटर देन ज़ीरो मिलेगा, या फिर दोनों ए और बी दोनों नेगेटिव होंगे तो मुझे ग्रेटर देन ज़ीरो मिलेगा। माइनस इंटू माइनस प्लस होता है, प्लस इंटू प्लस प्लस होता है, ठीक है। तो ये हमारा ए कंसीडर करते हैं, इसे हम बी कंसीडर करते हैं। केस वन केस टू दोनों केस दिखाते हैं। केस फर्स्ट, ठीक है, तो यहाँ पे x minus six greater than zero and x plus two greater than zero, ठीक है। अभी देखिए ये यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स वहाँ पे जाएगा तो प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो गया and x minus x greater than minus two, ठीक है। अभी देखिए स्टूडेंट्स इसे हम लाइन नंबर लाइन पे समझते हैं। ये हमारा नंबर लाइन है, ये ज़ीरो है, ये positive one positive two positive three है, ये अप टू ये पॉजिटिव सिक्स है डॉट डॉट डॉट, ठीक है। और यहाँ पे negative one negative two negative three in negative infinite, ये पॉजिटिव इनफाइनाइट तक जाएगा लाइन, ठीक है। तो अभी हमें क्या दिया, एक्स का वैल्यू सिक्स से बड़ा है, सिक्स कहाँ पर है, सपोज आपका यहाँ पे सिक्स है, सिक्स से बड़ा है मतलब स्टूडेंट्स इस तरफ जाएगा, ठीक है। और ये सेकंड केस दी क्या दिया हुआ है, यहाँ पे माइनस टू का यहाँ पर है, x का वैल्यू माइनस टू से बड़ा है, मतलब किस तरफ जाएगा, इस तरफ जाएगा, ठीक है। तो x का वैल्यू माइनस टू से भी बड़ा है, x का वैल्यू सिक्स से भी बड़ा है, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं कि x का वैल्यू सिक्स से बड़ा है, x का वैल्यू सिक्स से बड़ा है, इसका मतलब माइनस टू से भी बड़ा ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, x is greater than six, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर देयरफॉर एफ ऑफ जो हमारा वैल्यू है फर्स्ट केस के लिए x is greater than six, ठीक है। अभी सेकेंड केस के लिए देखते हैं स्टूडेंट्स, और केस टू, सेकेंड केस क्या बोल रहा है, x minus x minus six less than zero होगा एंड x plus two भी greater than less than zero होगा, ठीक है। अभी यहाँ पर देखिए x minus minus वहाँ पे जाएगा तो प्लस हो जाएगा एंड, uh, टू वहाँ पे जाएगा तो माइनस हो जाएगा। दोनों को अभी हम फिर से नंबर लाइन पे समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ये हमारा ज़ीरो है, ये one two three four five six up to infinite, ठीक है। ये माइनस वन है, माइनस टू है, अप टू माइनस इनफाइनाइट, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, ये x is less than six, six कहाँ पर है, यहाँ पर, x का वैल्यू सिक्स से छोटा है, सिक्स से छोटा है मतलब इस तरफ जाएगा, राइट। और यहाँ पे क्या बोला, x का वैल्यू माइनस टू से छोटा है, माइनस टू मतलब यहाँ पर है, माइनस टू से छोटा है मतलब इस तरफ जाएगा, ठीक है। तो x का वैल्यू सिक्स से भी छोटा है, माइनस टू से भी छोटा है, तो इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि अगर x का वैल्यू माइनस टू से छोटा है ऑब्वियसली तो सिक्स से तो छोटा ही होगा, ठीक है। Therefore x less than minus two, ये हमारा सेकेंड वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट केस से हमें क्या मिल गया, x is greater than six, और सेकेंड केस से हमें क्या मिल गया, x is less than minus two, ठीक है। तो यहाँ पर हम, अ, स्टेटमेंट क्या लिख देंगे students, the, the, therefore the function is increasing if x is greater than, sorry, x is less than six और सॉरी यहाँ पर फर्स्ट ये हमें ये मिला ना, x is greater than six, और ये x is greater than लिखिए, फर्स्ट केस से हमें ये आंसर मिला हुआ है x is greater than six, और सेकंड से हमें क्या मिला हुआ है, और x is less than minus two, ठीक है स्टूडेंट। तो ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए स्टूडेंट्स क्या दिया हुआ है, find the value of x for which the following function are strictly decreasing, ठीक है। तो अभी हमें क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या दिया, फंक्शन डिक्रीजिंग है ये हमें बताया गया है, हमें x का वैल्यू फाइंड आउट करना। जैसे क्वेश्चन नंबर सेकंड था वैसे ही क्वेश्चन नंबर थर्ड भी हमें सॉल्व करना, लेकिन यहाँ पे फंक्शन डिक्रीजिंग है ऐसा हमें बोला गया है, ठीक है। तो, अ, देखिए स्टूडेंट्स कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे फर्स्ट एग्जाम्पल क्या दिया हुआ है, f of x is equals to Two x cube plus three x square minus twelve x plus six. तो हमारा फंक्शन देखिए क्या है students, f of x is equals to two x cube plus three x square minus twelve x plus six. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका डेरिवेटिव फाइंड आउट कर लेंगे, डिफ्रेंशिएट करते हैं इसे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। देखिए आप इसका जब डेरिवेटिव निकालोगे तो आपको f of f dash x is equals to क्या मिल जाएगा, six x square plus six x minus twelve, six का डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा। इसे हम अरेंज करते हैं, सिक्स हमने कॉमन लिया, x square plus six x sorry one x plus minus two, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या मिल जाएगा, x square plus x minus two मिल गया। हम इसका फैक्टर फाइंड आउट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, x plus plus two x minus one x minus two, इसका मतलब x plus two minus one हमने कॉमन लिया, एक्स प्लस टू, तो यहाँ पे एक्स प्लस टू और एक्स माइनस वन मिल गया, राइट। तो इसके यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, six x plus two x minus one, ठीक है। तो ये हमारा एफ डैश एक्स देखिए क्या मिल गया, six x plus two x minus one. अभी हमें क्या दिया हुआ है, since the function is decreasing, ठीक है, ये हमें क्वेश्चन में दिया कि फंक्शन हमारा डिक्रीजिंग है, तो इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि f dash x is less than zero है, मतलब एफ डैश एक्स का वैल्यू ज़ीरो से छोटा है। तो इसका मतलब हम क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट्स कि six x plus two x minus one भी हमारा ज़ीरो से छोटा होगा, ठीक है। अभी देखिए बोथ साइड अगर हमने सिक्स से डिवाइड किया तो हमें क्या मिल जाएगा, x plus two x minus one less than zero होगा, ठीक है स्टूडेंट। देखिए अभी ये हमारा ए है, ये हमारा बी है, तो हम देखिए a into b less than zero, zero से छोटा कब होगा, तो देखिए अगर ए पॉजिटिव है मतलब a is greater than zero है and b E b is negative, b zero से छोटा है, सॉरी छोटा है, ठीक है। जब ए पॉजिटिव होगा और बी नेगेटिव होगा तो पॉजिटिव इंटू नेगेटिव नेगेटिव, मतलब ज़ीरो से छोटा हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा एक केस होगा। और दूसरा केस क्या है, जब हमारा ए ज़ीरो से छोटा है एंड बी ज़ीरो से बड़ा है, ये सेकेंड केस, मतलब ए नेगेटिव नंबर है, बी पॉजिटिव नंबर है, पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव ही होगा, मतलब ये ज़ीरो बड़ा ही है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे दो केस बनेंगे जब हमारा a into b less than zero होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ए है ये, ये है बी, ठीक है स्टूडेंट। तो ये जब भी डिक्रीजिंग होगा तो आपको ध्यान रखना है, ये दो केसेस बनेंगे और इंक्रीजिंग में हमने देखा था, ठीक है। तो यहाँ पर केस वन। केस वन क्या है, दिस ए मतलब x plus two is greater than zero and x minus one is less than zero. तो इसे हम ट्राई करते हैं सॉल्व करने के लिए। तो ये हमें देखिए क्या मिलेगा, x is greater than minus two and x is less than one. ठीक है, तो अभी हम इसे नंबर लाइन पे समझने के लिए कोशिश करते हैं स्टूडेंट्स। देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ, ये हमारा ज़ीरो है, यहाँ पे प्लस वन है, ये प्लस टू है, ये प्लस इनफाइनाइट है, ये माइनस वन है, ये माइनस टू है, ये माइनस इनफाइनाइट है। ठीक है, अभी ये, ये क्या बोल रहा है, एक्स का वैल्यू माइनस टू से बड़ा है, एक्स कहाँ है, यहाँ पर है, एक्स सॉरी माइनस टू यहाँ पर है, एक्स का वैल्यू माइनस टू से बड़ा है मतलब इस तरफ जाएगा, राइट। और ये क्या बोल रहा है, एक्स का वैल्यू माइनस सॉरी एक्स का वैल्यू वन, वन से छोटा है, वन कहाँ है, यहाँ पर है, तो इस तरफ जाएगा। तो ये जो हमारा वैल्यू है एक्स का वो माइनस टू से लेके वन के बीच में है। ठीक है, तो इससे हमें क्या पता चल रहा है, x is in between minus two and one. ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं x is, uh, minus two is less than x and x is less than one. इसका मतलब क्या हुआ, एक्स का वैल्यू माइनस टू से तो बड़ा है लेकिन वन से छोटा है। ये हमारा फर्स्ट केस से मिल गया हमें। ठीक है, अभी केस सेकंड देखते हैं। केस सेकंड क्या बोल रहा है, x plus two is less than zero and x minus one is greater than zero. अभी इस, इस ये केस को सॉल्व करके चेक करते हैं। ये देखिए टू वहाँ पे जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो x is less than minus two and x is greater than one. इसके हम, इसे हम नंबर लाइन पे समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे प्लस वन है, ये प्लस इनफाइनाइट हो जाएगा और ये माइनस टू है, यहाँ पे माइनस इनफाइनाइट तक जाएगा। ठीक है, अभी देखिए आ, क्या है ये, ये अभी x minus two is greater than minus two is greater than x, मतलब एक्स का वैल्यू माइनस टू से छोटा है, इस तरफ जाएगा। ठीक है, और ये क्या बोल रहा है, x is greater than one, one से बड़ा, एक्स का वैल्यू वन से बड़ा है मतलब इस तरफ जाएगा। तो ये तो दोनों ही अपोजिट हो गया, ये तो पॉसिबल ही नहीं हो सकता है कि एक्स का वैल्यू माइनस टू से भी छोटा और एक्स का वैल्यू वन से बड़ा होगा। ठीक है, ये पॉसिबल नहीं है। तो, तो यहाँ पर लिख सकते हैं it doesn't exist. ठीक है, तो ये पॉसिबल नहीं है, it is not possible. तो, तो हमारा आंसर क्या होगा, this is our required answer. ठीक है, देयरफॉर हम लिख सकते हैं therefore function is decreasing if इफ़ क्या x का वैल्यू दो से माइनस टू से बड़ा हो और x का वैल्यू वन से छोटा हो बिटवीन this, तो x का जो वैल्यू होगा स्टूडेंट्स वो हमारा माइनस टू और वन के बीच में होगा। Okay students, next example example देखिए स्टूडेंट्स क्या दिया, f of x is equals to x plus twenty five by x, ठीक है। तो हमें क्या x का वैल्यू फाइंड आउट करना है और ये फंक्शन डिक्रीजिंग ऐसा हमें दिया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, f of x is equals to x plus twenty five by x, ये हमारा गिवन कंडीशन है, गिवन फंक्शन है। इसे हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiate with respect to x, इसका हम डेरिवेटिव निकालेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो हमें f dash x is equals to क्या मिल जाएगा, एक्स का डेरिवेटिव वन और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव कॉन्स्टेंट है, वन अपॉन एक्स का derivative minus one upon x square मिल जाएगा, मतलब ये minus twenty five by x square मिल गया, ठीक है। इसे तब थोड़ा हम अरेंज कर लेते हैं, इसे हम लिख सकते हैं x square minus twenty five by x square, या फिर इसे आप लिख सकते हैं one upon x square into x square minus twenty five, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एफ डैश एक्स हमें क्या मिल गया, one upon x square into x square minus twenty five. अभी हमें क्या दिया हुआ है, since the function is decreasing, given condition है, फंक्शन डिक्रीजिंग है, इसका मतलब क्या है, f dash x is less than zero है, मतलब ये पूरा टर्म हमारा one upon x square x square minus twenty five is less than zero, ठीक है स्टूडेंट्स। तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे a into b less than zero है, इसका मतलब ए लेस देन ज़ीरो होगा या फिर बी हमारा ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, या ये केस वन हो जाएगा और case a greater than zero होगा and b less than zero होगा, ये हमारा केस टू हो गया, ठीक है। एक बार ए नेगेटिव होगा या फिर बी पॉजिटिव होगा या फिर बी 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 पॉजिटिव होकर ए नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो वो केस में हमें ये ए इंटू बी का वैल्यू ज़ीरो से छोटा मिलने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर इसे ए कंसिडर करते हैं, इसे बी कंसिडर करते हैं। केस फर्स्ट, ठीक है, केस फर्स्ट क्या, one by x square is less than zero and x square minus twenty five is greater than zero, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अभी देखिए जब हमारा यहाँ पे देखिए one upon x square less than zero है, इसका मतलब आ, क्या हो सकता है स्टूडेंट्स, अगर यहाँ पर हम x का कोई भी वैल्यू ले, ठीक है, वो ज़ीरो से छोटा होगा। सपोज हमने वन लिया, यहाँ पे वन लिया तो वन का square one, one by one, ये तो पॉसिबल ही नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये केस पॉसिबल नहीं होगा स्टूडेंट्स, क्योंकि अगर आपने यहाँ पर एक बार वन लिया या फिर माइनस वन लिया तो, तो वो वन से तो बड़ा ही, ज़ीरो से तो बड़ा ही होगा, ठीक है। तो देखिए students, one upon x square is less than zero, ठीक है। यहाँ पे x हमने कोई भी रियल नंबर कंसिडर किया, सपोज हमने वन कंसिडर किया तो वन का स्क्वायर वन ही होगा, one upon one one, one one cancel one, तो ये तो ज़ीरो से बड़ा ही आएगा। आप कोई भी पॉजिटिव नंबर लीजिए या फिर नेगेटिव नंबर लीजिए, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, डजेंट एग्जिस्ट। ये क्या, ये, ये कंडीशन हमारा not exist होगा, ठीक है, अभी हम इसे चेक करते हैं। अभी देखिए यहाँ पर x square less than twenty five, अब ये स्क्वायर वहाँ पे जाएगा तो ये रूट फाइव, तो ये प्लस भी हो सकता है फाइव, माइनस भी फाइव हो सकता है फाइव। ठीक है, अभी इसे हम नंबर नेम पे समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये हमारा ज़ीरो है, यहाँ पे प्लस फाइव है, यहाँ पे माइनस फाइव है, ये माइनस इनफाइनाइट, ये हमारा प्लस इनफाइनाइट। ठीक है, ये क्या बोल रहा है, एक्स का वैल्यू प्लस फाइव से भी बड़ा है और माइनस फाइव से भी बड़ा है। ठीक है, अभी एक्स का वैल्यू फाइव से बड़ा है, फाइव से बड़ा है मतलब इस डायरेक्शन में जाएगा, और एक्स का वैल्यू माइनस फाइव से बड़ा है मतलब एक्स का वैल्यू माइनस फाइव से बड़ा है मतलब ये डायरेक्शन में जाएगा। ठीक है, ये पॉसिबल हो सकता है कि एक्स का वैल्यू माइनस फाइव से भी बड़ा है और फाइव से भी बड़ा है। ठीक है, आ, लेकिन ये हमारा ये कंडीशन पॉसिबल नहीं है, ये डजेंट एग्जिस्ट। हम केस टू देखते हैं। केस टू देखिए क्या दिया हुआ है, क्या होगा students, one by x square is greater than zero and x square minus twenty five is less than zero. ठीक है, तो अभी यहाँ पर हम x के पे कोई भी नंबर लेंगे वो हमारा ज़ीरो से बड़ा ही होगा, मतलब ये कंडीशन हमारा पॉसिबल हो सकता है। ठीक है, तो x can be any real number. ठीक है, x belongs to any real number but x does not zero, लेकिन x हमारा ज़ीरो नहीं होना चाहिए। ठीक है, x कोई भी रियल नंबर हो सकता है लेकिन x zero नहीं होना चाहिए। ओके, अभी यहाँ पर देखिए इसे आ, हम क्या लिख सकते हैं, x square minus minus twenty five वहाँ पे जाएगा तो प्लस ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। अभी ये स्क्वायर यहाँ पे जाएगा तो रूट ट्वेंटी फाइव का रूट क्या होता है, प्लस माइनस फाइव, तो यहाँ पे x less than plus five और माइनस फाइव। इसे हम नंबर नंबर नेम पे नंबर लाइन पे समझने की कोशिश करते हैं। ज़ीरो है, यहाँ पे हमारा प्लस फाइव है, यहाँ पे हमारा माइनस फाइव है। ठीक है, अभी क्या बोल रहा है, x plus five से छोटा है, प्लस फाइव से छोटा है मतलब इस डायरेक्शन में जाएगा, यस। एक्स हमारा माइनस फाइव से भी छोटा है मतलब ये इस डायरेक्शन में जा सकता है, मतलब ये पॉसिबल कंडीशन हो सकता है। एक्स का वैल्यू फाइव से छोटा है, एक्स का वैल्यू माइनस फाइव से छोटा है। ठीक है स्टूडेंट, तो देखिए ये हमारा फर्स्ट केस में हमने देखा तो ये डजेंट, ये ये एग्जिस्ट नहीं करता था। यहाँ पर देखिए हमारा ये भी एग्जिस्ट कर रहा है, ये भी हमारा एग्जिस्ट कर रहा है। ठीक है, लेकिन यहाँ पर हम आंसर कैसे लिखेंगे वो आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो हमारा जो हमें एक्स का वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए बोला था, ओके, तो यहाँ पर देखिए हमारा एक्स क्या होगा, माइनस फाइव टू फाइव के रेंज में है। ठीक है, तो हमारा एक्स क्या हो सकता है, फाइव भी हो सकता है, माइनस फाइव भी हो सकता है। ओके, और यहाँ पे देखना है आपको x belongs to any real number but not is equals to zero. तो यहाँ पे जो सारे कंडीशंस हैं स्टूडेंट्स आपको केयरफुली देखना है। यहाँ पे क्या बोल रहा है, x is less than five भी हो सकता है और माइनस फाइव भी हो सकता है।
ओके, और ये क्या बोला, x belongs to any real number but x not is equals to zero. इसका मतलब क्या हो सकता है, ऐसे हम क्या स्टेटमेंट देंगे स्टूडेंट्स, केयरफुली देखिए। एक्स, एक्स कैन बी, मतलब एक्स का वैल्यू क्या हो सकता है, माइनस फाइव भी हो सकता है, फाइव भी हो सकता है, बट डज नॉट, लेकिन एक्स हमारा ज़ीरो नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं the, the function is decreasing and value of and x is minus five और फाइव बट नॉट ज़ीरो। ठीक है स्टूडेंट, ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। थ्री देखिए स्टूडेंट्स क्या दिया, f of x is equals to x cube minus nine x square plus twenty four plus twelve. ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं स्टूडेंट्स, एक जो गिवन फंक्शन है उसका हम डेरिवेटिव फाइंड आउट कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं differentiate with respect to x. यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, f dash x is equals to three x square minus eighteen x plus यहाँ पे ट्वेंटी फोर एक्स है, तो ये ट्वेंटी फोर और ट्वेल्व का डेरिवेटिव ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे हम थ्री कॉमन ले सकते हैं, ये x square minus six x plus twenty four. ठीक है, ये एफ डैश एक्स। देखिए, और इसे हम थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। इसका हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसका हम फैक्टर फाइंड आउट कर लेते हैं। Six x plus eight multiply करने पे एट आना चाहिए और माइनस करने पे फोर टू ज़ा x square plus four minus four x minus two x plus eight. तो यहाँ पे हमें x minus four minus two common ले, एक्स माइनस टू, तो x minus four x minus two मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए एक्स माइनस फोर और एक्स माइनस टू। ठीक है, तो अभी हमें क्या दिया हुआ है, since the function is decreasing, ये हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, फंक्शन इज डिक्रीजिंग, देयरफॉर हम क्या लिख सकते हैं, एफ डैश एक्स हमारा ज़ीरो से छोटा होगा। इसका मतलब हम लिख सकते हैं कि three x minus four x minus two less than zero है, या फिर हम ऐसे भी लिख सकते हैं x minus four x minus two zero से छोटा है। ठीक है, अभी देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम a into b less than zero, ठीक है, a into b less than zero कब होगा, जब ए का वैल्यू पॉजिटिव होगा या फिर बी का वैल्यू नेगेटिव होगा, ये फर्स्ट केस, या फिर ए का वैल्यू ज़ीरो नेगेटिव होगा या फिर बी का वैल्यू पॉजिटिव होगा।
ये ये सॉरी ये A positive B negative A A negative B positive ठीक है, ये केस वन ये केस टू ठीक है तो ये दोनों ही केस में हमें इसे सॉल्व करना पड़ेगा, ये हमारा ए है, ये हमारा बी है। तो यहाँ पे हम केस फ़र्स्ट के लिए देखते हैं, केस फ़र्स्ट ये greater than zero and this less than zero इसे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं students minus four greater than zero and x minus two less than zero तो ये क्या हो जाएगा x greater than four and x less than two इसे नंबर नेम पे समझने की कोशिश करते हैं स्टूडेंट पॉसिबल है या नहीं पॉसिबल है। ये ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये डॉट डॉट इनफाइनाइट तक जाएगा। ठीक है, यहाँ पे नेगेटिव नंबर है। तो यहाँ पे क्या बोला x is greater than four x का वैल्यू फोर से बड़ा है फोर से बड़ा है मतलब ये डायरेक्शन में जाएगा। ठीक है, और ये क्या बोल रहा है एक्स का वैल्यू टू से छोटा है टू से छोटा है मतलब ये डायरेक्शन में जाएगा। तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि एक्स का वैल्यू दो से छोटा है बट दो से छोटा है और चार से बड़ा है। ठीक है, तो ये केस डजेंट एग्जिस्ट, यहाँ पे लिख देते हैं डजेंट एग्जिस्ट, not possible, या फिर लिख दीजिए not possible. Okay, case two देखते हैं। केस टू में क्या है, x minus four less than zero है and x minus two greater than zero है। ओके, तो ये क्या हो जाएगा, x minus x less than four हो जाएगा and x greater than two हो जाएगा। ठीक है, अभी से हम नंबर नेम पे समझने की कोशिश करते हैं स्टूडेंट्स। ये हमारा ज़ीरो है, ये इस तरफ नेगेटिव नंबर है, इस तरफ one two three four five. क्या बोला, एक्स का वैल्यू चार से छोटा है मतलब फोर से छोटा है मतलब ये फोर है, यहाँ पर फोर से छोटा है मतलब इस तरफ जाएगा। एक्स का वैल्यू टू से बड़ा है, टू से टू मतलब टू से बड़ा मतलब ये डायरेक्शन में जाएगा। ठीक है, तो ये कंडीशन पॉसिबल हो सकता है, एक्स का वैल्यू टू और फोर के बीच में पॉसिबल हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे आ, यहाँ पे हम इसे क्या लिख सकते हैं, x is greater than two and x is less than four. ठीक है, ये हमारा पॉसिबल केस हो सकता है, तो ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर हो सकता है स्टूडेंट्स, हो जाएगा। ठीक है, इसलिए हम स्टेटमेंट लिख देंगे, देयरफॉर फर्स्ट केस में doesn't exist, second case possible है। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, the function the function is decreasing, okay, function is decreasing at point at x is equals to if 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 x is equals to what, two से छोटा होना चाहिए और फोर से बड़ा होना चाहिए, if x is greater than two and less than four. ठीक है स्टूडेंट, तो ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर आ जाएगा, ये स्टेटमेंट आप ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स, आज हमने एक्सरसाइज पॉइंट एक्सरसाइज नंबर 2.4 का क्वेश्चन 1, 2 और 3 के सारे एग्जांपल्स कवर किए, ठीक है। तो ये वीडियो को हम यहाँ पर स्टॉप करते हैं स्टूडेंट्स। वीडियो के देखिए इसके जो बचे हुए क्वेश्चंस है वो हमने दूसरे वीडियो में कवर किया हुआ, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर किया हुआ है, ठीक है। तो बचे हुए क्वेश्चन को कंटिन्यू करने के लिए प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक फॉलो करिए, सारे एग्जाम्पल्स को कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो वीडियो को यहाँ पे स्टॉप करते हैं स्टूडेंट। वीडियो के एंड में थोड़ा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको ये मेरा वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो के एंड में थोड़ा सा कमेंट करिए और बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अगर आपको कुछ इशू है, सजेशन है, वो भी मुझे कमेंट करके बता सकता है। वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरा चैनल हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और आपके जो भी फ्रेंड सर्कल है उनको मेरे चैनल का लिंक ज़रूर शेयर करिए। Okay student, thank you.